तो फाइनली नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य आनंद, स्वागत करता हूं आप सभी का Designing Mantra में। एक और नई फ्री सर्टिफिकेशन कोर्सेज की वीडियोस मैं आप सभी के लिए लेकर आ चुका हूं। बता दो आज की वीडियोस बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है आप सभी स्टूडेंट के लिए, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं aws ने एक नए इवेंट को लॉन्च किया जो कि सिर्फ सिर्फ और सिर्फ दो घंटे की यहाँ पर होने वाली है। बता दो इस दो घंटे के इवेंट के अंदर आपको मशीन लर्निंग के बेसिक्स के बारे में बताया जाएगा, Cloud Computing से रिलेटेड सारी चीज़ों के बारे में बताया जाएगा। तो अगर आप लोग मशीन लर्निंग या फिर Cloud Computing में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप लोग इस कोर्सेज को यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी ऐसी क्राइटेरिया नहीं है, अगर आप डेवलपर थे तो भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके इसी के साथ अगर आप लोग एक स्टूडेंट है, IT professional है, कोई भी यहाँ पर ज्वाइन कर सकता है, कोई भी ऐसी क्राइटेरिया नहीं है। बता दो इसके अंदर आपको मशीन लर्निंग से रिलेटेड बहुत सारे स्किल्स तो बताए ही जाएंगे। इसी के साथ एक बहुत बड़ी आपको बेनिफिट यहाँ पर मिलने वाली है। aws की यहाँ पर जैम चैलेंजेस होती है जो कि सिर्फ और सिर्फ पेड सब्सक्रिप्शन वाले को ही प्रोवाइड की जाती है, लेकिन आपको यहाँ पर बिल्कुल फ्री में तीन यहाँ पर जैम चैलेंजेस बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड किए जाएंगे। अब अगर बात करें जैम चैलेंजेस होती क्या है, क्या काम करना होता है, कैसे आपके लिए वो बेनिफिशियल साबित होगी, तो बता दूं aws के जैम चैलेंजेस के अंदर आप लोग इंडिविजुअली भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं या फिर टीम बनाकर भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम यहाँ पर दिया जाएगा, उसे आपको यहाँ पर aws cloud की मदद से और अपनी यहाँ पर क्रिएटिविटी लगा करके सॉल्व करनी होती है, जिससे कि आपको यहाँ पर इस फील्ड में रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम सॉल्व करने की एक्सपीरियंस मिल सके। इसी के साथ बता दूं अगर हम लोग बात करें क्लाउड इंजीनियर की सैलरी की या फिर करियर ग्रोथ की, तो आप देख सकते हैं हाई अर्निंग पोटेंशियल होती है, बहुत ही rising demand field demanding field यहाँ पर होने वाली है Cloud Computing, क्लाउड टेक्नोलॉजी, जिसके अंदर मीडियम लेवल के जो भी यहाँ पर एम्प्लॉयज होते हैं उनकी एवरेज सैलरी की अगर बात करें तो twenty to thirty lakh per annum यहाँ पर उन्हें प्रोवाइड की जाती है। लेकिन अगर आप लोग एक बिगिनर होने वाले इस फील्ड में आपके इंटरेस्ट, अगर आपकी जॉब लग जाती है तो यहाँ पर आपको दस लाख तक की भी पैकेज जरूर यहाँ पर मिल सकती है। तो इसलिए आज के वीडियोज में यहाँ पर मैं आपको पूरी बात बताने वाला हूँ मशीन लर्निंग बेसिक्स के बारे में, aws के बारे में, क्लाउड के बारे में। सबसे पहले तो मैं आपको डेट के बारे में बताऊंगा। यहाँ पर मंडे अगस्त अट्ठाईस को होने वाला है। टाइम यहाँ पर टेन ए एम से लेकर के ट्वेल्व पी एम यहाँ पर होने वाले इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है। तो यहाँ पर ये इंडिया एशिया पैसिफिक के लिए लॉन्च किया गया, जिसे आप सभी यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। कैसे रजिस्ट्रेशन करना, रजिस्ट्रेशन के बाद का प्रोसेस क्या होगा मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन उससे पहले कोर्स डिटेल के बारे में मैं आप सभी को बता देता हूँ। In this course you will get an overview concept, terminology and process of the exciting field of machine learning and how can it solve business problem. किस तरीके से मशीन लर्निंग की मदद से हम लोग यहाँ पर रियल वर्ल्ड के बिजनेस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, इसके बारे में डिटेल्स में आपको यहाँ पर बताई जाएगी। और मैं आपको बता रहा था for a limited time access generative AI hands on learning with AWS Jam. यहाँ पर आपको aws जैम्स की जो कि एसेस बिल्कुल फ्री मिलने वाला है लिमिटेड टाइम के लिए। हालांकि ये फ्री नहीं होता, आपको मैं आगे दिखाऊंगा भी। Engage in a gamified learning environment that helps you to develop AWS cloud skills through Use case in AWS management console sandbox, यहाँ पर आपको AI के साथ साथ आप देख सकते हैं AWS cloud की मदद से यहाँ पर आपको रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम दिए जाएंगे जिसे आपको सॉल्व करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं Amazon Code Whisper which is free for developers help you to build application faster and more security. यहाँ पर अगर आप एक स्टूडेंट है तो भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, डेवलपर है तो भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं आप सभी को बता दूं this course is intended for, इस कोर्स, इस कोर्स के लिए कौन कौन से लोग ज्वाइन कर सकते हैं। तो अगर आप डेवलपर्स हैं, सॉल्यूशन आर्किटेक्ट हैं, डेटा इंजीनियर है, या फिर anyone who wants to learn about the machine learning pipeline, अगर आप लोग मशीन लर्निंग पाइपलाइन के बारे में सीखना चाहते हैं, क्यूरियस है, तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ इस कोर्सेज के अंदर आपको क्या सारी चीजें सिखाई जाएगी। In this course you will learn how to explain machine learning, describe the three categories of machine learning algorithm, explain deep learning, describe the machine learning pipeline phase, solve hands on interactive challenges in AWS Jam. तो इसी के साथ आपको ये सारे बेनिफिट आपको इस कोर्सेज में यहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे। इसी के साथ मैं आपको अगर सर्टिफिकेट की बात बताऊं तो attend the event to receive a certificate of attendance and fees access to the three AWS Jam challenges. यहाँ पर आपको दो बेनिफिट मिलने वाला है। ये पहला तो आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट दिया जाएगा, दूसरा यहाँ पर फ्री एसेस दी जाएगी आप सभी को। आप सब देख सकते हैं free access to three AWS Jam challenges, तीन जैम चैलेंजेस आपको बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड किए जाएंगे। Normally only available with a paid skill builder subscription. तो नॉर्मली यहाँ पर अवेलेबल रहता है पेड स्किल बिल्डर सब्सक्रिप्शन के साथ, मतलब जो लोग पेड सब्सक्रिप्शन रहते हैं उन्हें जैम चैलेंजेस प्रोवाइड की जाती है। इसी के साथ introduction to Amazon Code Whisper, S three Whisper, build application faster with Amazon Code Whisper. तो आपको ये सारी जरूरी स्किल्स यहाँ पर सीखने को मिल जाएंगी। आप लोग एक टीम बनाकर भी यहाँ पर काम कर सकते हैं, नए नए स्किल्स को रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो फाइनली यहाँ पर बात करते हैं आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। तो जिसके लिए आपको सबसे पहले अपने बिजनेस ईमेल एड्रेस को यूज़ करना होगा, फर्स्ट नेम को यूज़ करना है, लास्ट नेम को यूज़ करना है, फ़ोन नंबर को यूज़ करना है। कंपनी नेम में आप लोग अपने कॉलेज का नाम भी यहाँ पर डाल सकते हैं, रीजन को सेलेक्ट करना है, पोस्टल कोड को यहाँ पर सेलेक्ट करना है, इंडस्ट्री को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इंडस्ट्री में आप लोग जो भी एजुकेशन है तो एजुकेशन को यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिएगा अगर आप लोग कॉलेज स्टूडेंट है तो। इसी के साथ जॉब टाइटल, अगर आप कोई जॉब कर रहे हैं तो जॉब की टाइटल डाल दीजिएगा, नहीं तो आप लोग यहाँ पर स्टूडेंट फिल कर दीजिएगा। इसी के साथ जॉब रोल में यहाँ पर आप लोग क्या डाल सकते हैं, स्टूडेंट का यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर आपको स्टूडेंट चूज करना है। AWS लेवल की बात पूछी जाए तो यहाँ पर आप अगर AWS को यूज़ कर रहे हैं, थोड़ी बहुत नॉलेज है तो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ों को सेलेक्ट करना है। अगर आपको कुछ नहीं पता AWS के बारे में, यूज़ नहीं कर रहे हैं तो यहाँ पर डू नॉट यूज़ पे जाके क्लिक कर देना है। यूज़ केस की अगर बात आती है तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, AI और मशीन लर्निंग के बारे में आपको सीखना है तो यहाँ पर AI and machine learning दे सकते हैं आप लोग। उसके बाद I am completing this form in connection with my business interest और पर्सनल इंटरेस्ट। यहाँ पर अगर आप एक स्टूडेंट तो आपको यहाँ पर पर्सनल इंटरेस्ट को यहाँ पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर बात आती है कि यहाँ पर आपका जो बिजनेस ईमेल आईडी मांगा जा रहा है, अगर हम लोग यहाँ पर अपनी नॉर्मल ईमेल आईडी देंगे तो क्या होगा। तो मैं अपनी नॉर्मल ईमेल से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करता हूँ, उसके बाद आपको आगे की प्रोसेस बताऊंगा। तो फाइनली मैंने सारी इन्फॉर्मेशन फिल रख, कर रखा है, आप देख सकते हैं। मैं भी यहाँ पर एज ए स्टूडेंट ही रजिस्ट्रेशन कर रहा हूँ, जहाँ पर कंपनी नेम की मैं मैंने अपने कॉलेज का नाम डाल दिया।
यहाँ पर मैंने स्टूडेंट डाला है। इसी के साथ सारी इन्फॉर्मेशन को फिल करने के बाद अब आपको यहाँ पर क्या करना होगा, जा करके सबमिट करना है। तो फाइनली यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको एक सक्सेसफुली मैसेज भी आ जाएगा जिसमें कि thank you for registering for machine learning basics लिखा होगा, जिससे ये कंफर्म हो जाएगा कि आपकी रजिस्ट्रेशन यहाँ पर हो चुकी है। तो फाइनली अब बात आती है कि इस वेबिनार को ज्वाइन कैसे करना होगा रजिस्ट्रेशन करने के बाद। तो मैं आप सभी को बता दूं, आपको रजिस्ट्रेशन करने के बाद एक मेल भी AWS की तरफ से प्रोवाइड की जाएगी। यहाँ पर कोई भी पैसे नहीं लग रहे, ये बिल्कुल फ्री होने वाला है। तो आप लोग फ्रॉड से भी थोड़ा बच के रहिएगा, आपको पैसे कहीं पर भी खर्च नहीं करने वाले हैं। AWS की तरफ से जितनी भी यहाँ पर इवेंट होती है वो बिल्कुल फ्री होती है। तो AWS training and certification में आप लोग मशीन लर्निंग आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जा रही है। इसी के साथ थोड़ी नीचे जाने के बाद आपको एक बटन दिया जाएगा जिसमें कि ज्वाइन वेबिनार होने वाला है। तो click the button to join the webinar at the specified time and date. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, ज्वाइन वेबिनार पे जाकर के क्लिक करना है। तो जैसे आप वेबिनार पे जाएंगे आप देखेंगे the webinar will start in three days. Webinar three दिन, तीन दिन के बाद यहाँ पर स्टार्ट होने वाला है। तो जो भी मैंने आपको डेट बताई उस डेट में आपको यहाँ पर जाकर के इस वेबिनार को जाकर ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ पर यही बेसिक काम होने वाला है, आपको बस रजिस्ट्रेशन करना, रजिस्ट्रेशन करने के बाद मेल को चेक करते रहना है। मेल में जो भी इंस्ट्रक्शंस दिए गए उसे आपको फॉलो करना है। Before joining to be sure check system requirement को भी एक बार देख लेना है। उसके बाद आपको उसी डेट में जाकर के यहाँ पर ज्वाइन कर लेना है। तो फाइनली उम्मीद करूंगा AWS की ट्रेनिंग एंड सर्टिफिकेशन कोर्सेज आप सभी को पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। और एक बात मैं आप सभी को बता दूं, आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को भी जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां पर मैं आप सभी को अपडेट दे दूंगा। हो सकता है कि आपको याद नहीं रहे कि कितने तारीख को यहाँ पर यह वेबिनार होने वाला है। तो जैसे कि 28 तारीख को होने वाला है, मैं आपको 27 तारीख को ही रिमाइंडर प्रोवाइड कर दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पर, जिससे आप सभी यहाँ पर रिमाइंड हो जाएंगे और दूसरे दिन के लिए तैयार हो जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से ही आप लोग AWS के ट्रेनिंग सर्टिफिकेशन को यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि सिर्फ सिर्फ और सिर्फ दो घंटे की होने वाली है, और एक सर्टिफिकेशन और जैम चैलेंजेस में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। उम्मीद करूंगा आज की वीडियोस आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।